साथियों हमारे यहां कहा जाता है विश्वासेन सिद्धी अर्थात हमारे प्रयासों में हमें सफलता तब मिलती हैं जब हमें स्वयम पर विश्वास होता है हमें पुरा विश्वास था कि हमारे विज्ञानिक बहुती कम समय में वैक्सिन बनाने में सफलता हासिल कर लेंगे इसी विश्वास के चलते जब हमारे विज्ञानिक अपना रिसर्च वर्क करी रहे थे तभी हमने लॉजिस्टिक्स और दूसरी तैयारिया शुरू कर दी थी आप सब भली भाती जानते हैं कि पिछले साल याने एक साल पहले पिछले साल अप्रिल में जब कोरोना के कुछी हजार केस थे उसी समय वैक्सिन टास्क फोर्स का गठन कर दिया गया था भारत में भारत के लिए वैक्सिन बनाने वाली कम्पनियों को सरकार ने हर तरह से सपूर्ड किया वैक्सिन निर्माताओं को क्लिनिकल ट्रायल में मदद की गई रिसर्ट और डेवलप्मेंट के लिए जरूरी फंड दिया गया हर स्तर पर सरकार उनके साथ कंदे से कंधा मिलाकत चली आत्म निर्भर भारत पैकेज के तहट मिशन कोविड सुरक्षा के माद्यम से भी उन्हें हजारों करोड रुप्य उपलब्द कराए गए पिछले काफी समय से देश लगातार जो प्रयास और परिश्रम कर रहा है उससे आने वाले दिनों में वैक्सिन की सप्लाई और भी ज़्यादा बढ़ने वाली है आज देश में साथ कंपनियां विभिन्न प्रकार की वैक्सिन का प्रोडॉक्षन कर रही है तीन और वैक्सिन का ट्रैल भी एडवांस स्टेज पे चल रहा है वैक्सिन की उपलब्दता बढ़ाने के लिए दूसरे देशों की कंपनियों से भी वैक्सिन खरेद्य की प्रक्रिया को तेज किया गया है इधर हाल के दिनों में कुछ एक्सपर्स द्वारा हमारे बच्चों को लेकर भी चिंता जताई गई है इस दिशा में भी दो वैक्सिन का ट्रायल तेजी से चल रहा है इसके अलावा अभी देश में एक नेजल वैक्सिन नेजल वैक्सिन पर भी रिसर्च जारी है इसे सिरीन से न देकर नाक में स्प्रे किया जाएगा देश को अगर निकट भविश में इस वैक्सिन पर सफलता मिलती है तो इस से भारत के वैक्सिन अभियान में और जादा तेजी आएगी